हाँ तो नमस्कार जी, आज हम लोग देखने वाले हैं हिंदी का Chapter 5 यानी कि नागरी लिपि हम लोग देखने वाले हैं। आज का इस वीडियो में हम लोग Objective question देखने वाले हैं जो आपको बोर्ड परीक्षा 2024 में आप लोग को यही सारा क्वेश्चन इस चैप्टर से आप लोग को देखने को मिलेगा, ठीक है ना। मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2024 के लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेंगे। जो कि चैप्टर नंबर कितना है, 5 है, ठीक ना। चैप्टर नंबर 5 है जो कि आप लोग को बहुत ही इस चैप्टर से क्वेश्चन पूछा जाता है, जो कि नागरी लिपि, इसका लेखक कौन है, तो इसका लेखक कौन है, तो गुणाकार मूल्य, ठीक है। कौन है, गुणाकार मूल्य, ठीक है, याद रखिएगा। कौन है जी, गुणाकार मूल्य कौन है, तो इनका लेखक है जो नागरी लिपि का, ठीक ना। नागरी लिपि गुणाकार मूल्य जो है ना, इतना इन्होंने <clears throat> क्या थे इन्होंने इतना प्रमुख इनका जो रचना था ना, यानी कि 2500 से ज़्यादा इन्होंने क्या लिखे थे, किताब लिखे थे, ठीक है ना, जो कि बाज़ार में उपलब्ध है। 2500 से ज़्यादा किसका, तो गुणाकार मूल्य जी का, ठीक है ना। इतने ही विद्वान थे ना कि 2500 से अधिक आप लोग समझ सकते हैं इतना कितना हो सकता है सच, यानी कि, ठीक है। तो चलिए इसका इसका जो है ना पूरा परिचय हम जान लेंगे, उसके बाद Objective question की ओर चलेंगे। देखिएगा Objective question के बाद दोस्तों आने वाला है, तो पहले इसके बारे में हम लोग परिचय जान लेंगे, ठीक है ना। अगर आपसे बोर्ड परीक्षा में आ जाता ना गुणाकार मूल्य का जो है ना, इनका जो जन्म हुआ है ना, बोर्ड परीक्षा में अगर आ जाता है गुणाकार मूल्य का जो है ना जन्म कब हुआ था, आपको ये भी याद रखना, जन्म कब हुआ था, तो 1935 ईस्वी में किसका हुआ था जी, गुणाकार मूल्य का जन्म हुआ था, ठीक है ना। कहाँ हुआ था, तो महाराष्ट्र में, ठीक है ना। महा महाराष्ट्र के कौन सा गांव में हुआ था, तो याद रखिएगा अमरावती, ठीक है ना, अमरावती गांव में इनका जो हुआ था जन्म हुआ था। अब मृत्यु कब हुआ था ये बताइएगा, मृत्यु जो हुआ था ना कब हुआ था बताइएगा, मृत्यु कब हुआ था जी, तो 2009 में इनका क्या हुआ, गुणाकार मूल्य जी का मृत्यु हो गया, ठीक है ना, याद रखिएगा। और जो है ना इनका जो है ना इस चैप्टर का जो लेखक जो है ना कौन है, तो गुणाकार मूल्य का जो है ना नागरी लिपि का जो लेखक अगर पूछा जाए, अगर इस इस तरह से पूछा जाए गुणाकार मूल्य जो है ना कौन सा रचना लिखे हैं या कौन सा कहानी लिखे हैं, ये कौन सा है, तो ये भी आप लोग को याद रखना। ये निबंध जो है ना, ये निबंध ये कौन सा विद्या है, नागरी लिपि अगर पूछा जाए कौन सा है, तो ये आपको याद रखना है नागरी लिपि कौन सा विद्या है, तो आप लोग को बताना है निबंध है। क्या है बाबू, निबंध है, ठीक है ना। आपको बोर्ड परीक्षा में से आप लोग को यहीं से आप लोग को परिचय से ही देख लीजिए, आप लोग को 2 से 3 नंबर कंफर्म हो गए होंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग Objective question की ओर चलते हैं, जो किस प्रकार का Objective question देखने को मिलता है। देखिएगा नागरी लिपि जो है ना, बताइएगा, देखिएगा बहुत ही शानदार क्वेश्चन बताइएगा। <clears throat> नागरी लिपि का लेखक कौन है अभी बताएं, बताइए। नागरी लिपि का लेखक जो है ना गुणाकार मूल्य जी, नहीं कौन है गुणाकार मूल्य, उन्होंने जो है ना 2500 से अधिक यानी पुस्तक अपने से लिखे हैं जो कि बाजार में उपलब्ध है। 2500 से अधिक इनका रचना है ना, 2500 से अधिक प्रमुख इनका रचना है, ठीक है ना, याद रखिएगा। यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या करा, नागरी लिपि जो पाठ है ना, नागरी लिपि जो पाठ है ना कौन सी विद्या बताइएगा, अभी आप लोग को बताएं, बताइएगा कौन सी विद्या है, तो ये निबंध है, आपको याद रखना बाबू कौन सा है ये आपको याद रखना, ऑप्शन नंबर पर बी हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा जी। अगला क्वेश्चन क्या करा है, सबसे प्राचीनतम भाषा कौन सी है। आपको बता दें अगर इस वीडियो को आप लोग इस चैप्टर के बारे में देखकर इस वीडियो में आए हो तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, तभी आपको इस चैप्टर से सारा क्वेश्चन जो है जो क्लियर हो पाएगा आपका बोर्ड एग्जाम के लिए, ठीक है ना। सभी बोर्ड के लिए है जो आप लोग इस, इस वीडियो को आप लोग ना अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि बोर्ड परीक्षा में सारा क्वेश्चन यहीं से आप लोग को पूछा जाता है। चलिए प्राचीनतम भाषा जो है ना कौन है बताइएगा, हिंदी हो गया, संस्कृत, अंग्रेजी या उर्दू। तो यहाँ पर ना सबसे प्राचीनतम भाषा की बात किया जा रहा है, ठीक है ना, आपको याद रखना जो सबसे प्राचीनतम भाषा ना कौन है, याद रखिएगा संस्कृत हो जाएगा जी, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा जी। अगला क्वेश्चन है ना, संस्कृत जो है ना किस लिपि में लिखी जाती है बताइएगा, संस्कृत, ठीक ना, बताइएगा संस्कृत जो है ना किस लिपि में लिखा जाता है, आपको बताइएगा किस लिपि लिपि में लिखा जाता है, तो ये भी याद रखिएगा देवनागरी लिपि। हम सब हम लोग का जो लिपि है ना कौन सा है, तो देवनाग देवनाग यानी कि देवनागरी लिपि है, ठीक है ना। आप लोग लिखते होंगे परीक्षा में आप लोग को आता होगा भरने के लिए नाइन टेन देते हो ना कि कौन सा लिपि है, तो आप लोग लिखते होगे देवनागरी लिपि, ठीक ना। यहाँ पर यही पूछ रहा है कौन सा संस्कृत का जो है ना किस लिपि में लिखा जाता है, देवनागरी लिपि, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है बताइएगा। अगर बोर्ड परीक्षा में आ जाता ना कि हिंदी जो है ना किस लिपि में लिखी जाती है बताइएगा, हिंदी जो है ना किस लिपि में लिखी जाती है, तो आप लोग क्या बताइएगा, बताइएगा किस लिपि में लिखी जाता है, ब्राह्मी लिपि में, देवनागरी, रोमन या गुरुमुखी। तो आपको बता दें कि हिंदी जो है ना देवनागरी लिपि में ही लिखी जाती है, याद रखिएगा किसमें, देवनागरी भी जो है ना देवनागरी लिपि में ही लिखी जाती है। चलिए बहुत बढ़िया, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, सिक्स नंबर क्वेश्चन कह रहा है अंग्रेजी जो है ना किस लिपि में लिखी जाती है बताइएगा। अंग्रेजी जो है ना किस लिपि में लिखा जाए तो देखिए अंग्रेजी का जब भी बात किया जाए तो ये रोमन लिपि हो जाएगा, क्या हो जाएगा, रोमन लिपि में लिखी जाती है, ऑप्शन नंबर ना सी हो जाएगा, ठीक है ना, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या करा जी, अगला क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, पंजाबी जो है ना किस लिपि में लिखी जाती है बताइएगा। पंजाबी जो है ना किस लिपि में लिखा जाता था, पंजाबी हमेशा ना गुरुमुखी लिपि में लिखा जाता है, किस लिपि में लिखा जाता है बाबू, याद रखिएगा बोर्ड परीक्षा में आप लोगों को यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ठीक ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है नागरी लिपि के यानी कि आरंभिक लेख कहाँ से मिलते हैं बताइएगा। नागरी जो लिपि है ना इसका आरंभिक लेख, ठीक है ना, इसका आरंभिक जो लेख आरंभ यानी कि सबसे आगे, यानी आरंभिक में होता है सबसे आगे का जिसका जो लेख है ना वो कहाँ से है, तो दक्षिण भारत से, याद रखिएगा। कहाँ से बाबू, याद रखिएगा दक्षिण भारत, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा जी। अगला क्वेश्चन है चंद्रगुप्त मौर्य जो है ना, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य कहाँ के राजा थे बताइएगा। चंद्रगुप्त जो विक्रमादित्य जो थे ना वो कहाँ के राजा थे, तो आपको याद रखना ये पटना के ही राजा थे ना चंद्रगुप्त विक्रमादित्य कहाँ के थे, ऑप्शन नंबर सी लगाना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा जी। अगला क्वेश्चन है ना, बेतमा कहाँ स्थित है बताइएगा। बेतमा जो है ना कहाँ स्थित है, पटना के पास, इंदौर के पास या पुणे के पास या इलाहाबाद के पास। तो बता दे कि ना बेतमा जो स्थित है ना यहाँ है इंदौर के पास है बेतमा, ठीक है ना। कहाँ है जी, याद रखिएगा इंदौर के पास है, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन क्या करा है, यानी कि बेतमा जो दान पत्र है ना किस समय का बताइए, कितना वर्ष पुराना है बेतमा जो है ना, बेतमा दानपत्र जो है ना कितना वर्ष पुराना है, ठीक है ना, बताइएगा। यहाँ पर पुराना बात किया जा रहा है, ठीक है ना, यहाँ पर, ठीक है ना, पुराना कितना वर्ष पुराना बेतमा, तो आपको ये भी याद रखना जो है ना कितना वर्ष है इसका आप लोग जरूर कमेंट में दीजिएगा, कितना वर्ष पुराना। देखते हैं कितने विद्यार्थी जो है ना इसका आंसर दे पाते हैं, आप लोग कमेंट में दीजिएगा इसका अंदर बाबू। देखते हैं कितना विद्यार्थी जो टैलेंटेड है, दस सौ दस में या दस सौ बीस में या दस सौ दस में या ग्यारह सौ बीस में। चलिए बताइएगा, सभी लोग इसका जवाब जरूर दीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या करा, देवनागरी लिपि में कौन सा भाषाएं लिखी जाती है बताइएगा। देवनागरी जो लिपि में लिखी जाती है ना कौन सी भाषाएं लिखी जाती है देवनागरी में, क्या हिंदी लिखी जाती है, मैथिली लिखी, नेपाली या मराठी या इनमें से सभी। तो बताइएगा यहाँ पर जो राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई, तो देखिए देवनागरी में ना ये हिंदी भी, मैथिली भी और नेपाली भी और मराठी भी और ये सभी, यानी कि सभी लिखी जाती है, याद रखिएगा देवनागरी में, ठीक है ना, सभी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, जो तेरह नंबर प्रश्न है, उत्तर भारत के नागरी लिपि को जो है ना किस लिपि के नाम से जाना जाता है। तो उत्तर भारत जो है ना, उत्तर भारत ये किस लिपि के नाम से जाना जाता है, तो आपको याद रखना देवनागरी लिपि के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे, ठीक ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा बाबू। अगला क्वेश्चन क्या करा ना, यानी महबूद यानी कि मह महमूद जो है ना यानी गजनवी द्वारा जो है ना चलाया गया जो है ना किस किस का किस लिपि में लिखा गया है, किस सिक्का किस लिपि में लिखा गया, तो आपको याद रखना है नागरी लिपि में भी लिखा गया। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा जी, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा जी। अगला क्वेश्चन है ना, राष्ट्रकूट शासन के नींव जो है ना किसने डाली थी बताइएगा, किसने डाले थे बताइएगा। ऑप्शन ए में ओमधर वर्मा या कृष्ण प्रथम या इनमें से कोई नहीं या दंती दुर्ग, बताइएगा कौन सा राष्ट्रीय उत्कृष्ट जो शासन है ना ये आपको याद रखना है, यानी कि दंती दुर्ग जो है ना ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी जो है ना ये डाली थी, ठीक है ना, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, सोलह नंबर, किस यानी हिंदी के आदि कवि कौन है बताइएगा। हिंदी का जो है ना आदि कवि बताइएगा, सॉरी हिंदी का आदि कवि बताइएगा। हिंदी का जो है ना आदि कवि कौन है, यानी कि सहरपाद है या विद्यापति या तुलसीदास है या कबीरदास है। तो बताइएगा यहाँ पर हिंदी का आदि कवि पूछ रहा है, तो हिंदी का जो आदि कवि है ना वो शरदपाद है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा जी, ये हो जाएगा बिल्कुल राइट जवाब। परीक्षा में इसी तरह से आप लोगों को लगा कर आना ऑप्शन में, ठीक है ना। परीक्षा में आपका जगह एक ऑप्शन जगह यहाँ पर अगर बी दे दिया जाती है, नहीं आपको ऑप्शन बिल्कुल नहीं याद करना है, हमेशा इसका उत्तर याद करना है क्या होगा, अंग्रेजी, संस्कृत, प्रकृति, ठीक है ना, ये हमेशा याद रखना है, क्योंकि बोर्ड परीक्षा में आपका ऑप्शन मायने नहीं रखता, आपको आंसर मायने रखता है, ठीक है ना। चलिए तो हम मिहिर भोज जो है ना ग्वालियर प्रस यानी कि प्रस यानी कि प्रस्तुत जो है ना किस भाषा में लिखा गया, बताइएगा किस भाषा में लिखा गया, तो आपको याद रखना है संस्कृत भाषा में लिखा गया। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा जी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है ना सिद्धरम क्या बताइएगा। सिद्धरम जो है ना क्या जी, आपको याद रखना है सिद्धरम हमेशा याद रखिएगा एक प्रकार के लिपि है। क्या जी, एक प्रकार के सिद्धरम जो है ना लिपि, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, टकसाला का संबंध है, बताइएगा टकसाला का संबंध कौन है, सिक्कों से, अभिलेखों से, ये लिपि से या अनाज से, बताइएगा। तो टकसाला जो है ना वो सिक्कों से संबंध है, याद रखिएगा बाबू किससे संबंध है, सिक्कों से संबंध है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा बाबू। अगला क्वेश्चन है ना दोहा कोश किसकी रचना, बताइएगा। दोहा कोश के बात किया जाता है, दोहा कोश से किसका, तो शहर यानी कि शहर बात पाद का है, ठीक है, याद रखिएगा शहर पाद का, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा बाबू, क्योंकि आप लोग यहाँ पर ना पच्चीस ऑब्जेक्टिव भी भी क्वेश्चन बताएंगे जो बोर्ड परीक्षा में यहीं से आप लोग उठा कर लेकर क्वेश्चन रखा जाएगा, ठीक है ना, यहीं से क्वेश्चन रखा जाएगा। तो सभी से अनुरोध है, सभी से विनती है कि बाबू विनती है कि आप लोग ये सब प्रश्न को पूरा जरूर देखकर बोर्ड परीक्षा में जाएंगे, ठीक ना। जितना भी क्वेश्चन बताया जा रहा है आप लोग को पूरा देखना है वीडियो को, ठीक है ना। केरल के शासकों को सिक्कों पर जो है ना वीर केलस्य के जैसा जो शब्द है ना किस लिपि में लिखा गया था, किस लिपि में, ब्राह्मी लिपि, नागरी लिपि, रोमन लिपि या गुरुमुखी लिपि, तो किस लिपि में लिखा गया, तो आपको याद रखना है नागरी लिपि में लिखा गया। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ना बी हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा जी। अगला क्वेश्चन क्या करा है, किस यानी कि बादशाह ने राम सीता की आकृति वाले सिक्कों चलाए थे, बताइएगा किसने चलाए थे, अकबर, शेरशाह, शेरजहां या जहांगीर। तो आपका याद रखना ये सब प्रश्न बहुत बार पूछा गया बोर्ड परीक्षा में, अकबर ने जो है ना राम के सीता की आकृति वाले सिक्के चलाए थे, ठीक है ना, याद रखिएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा जी। अगला क्वेश्चन है नागरी लिपि कब एक यानी कि सर्वदेशिक जो है ना लिपि थी, कब सर्वदेशी लिपि थी, यहाँ पर कौन सी सदी में थी, तो आपको याद रखना है आठवीं से ग्यारहवीं सदी में थी। कब से थी, तो ग्यारहवीं से आठवीं सदी में, ठीक है। अगर यहाँ पर आठवीं खाली रहेगा ना, आठवीं, तो अगर आठवीं को ही मार्क कराना है, ठीक ना। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन, आरंभिक हिंदी का साहित्य कब से मिलना शुरू हुआ, बताइएगा। आरंभिक जो हिंदी का साहित्य जो है ना वो कब से मिलना शुरू हुआ था, आपको याद रखिएगा आठवीं और नौवीं सदी से ही मिलना स्टार्ट हो गया, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए ऑप्शन नंबर देखिएगा पच्चीस नंबर क्वेश्चन करा, इस्लामी शासक का आरंभ कब हुआ था, बताइएगा। इस्लामी शासक का जो आरंभ हुआ था ना वो बारहवीं सदी में हुआ था। कब हुआ था बाबू, याद रखिएगा बारहवीं सदी में होगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए हो जाएगा। क्योंकि बोर्ड परीक्षा में ना, बोर्ड परीक्षा में आपको प्रश्न यहीं से आप लोग देखने वाले जितने भी दो हज़ार चौबीस में क्लास टेंथ, ठीक ना, यानी मैट्रिक का देने वाला है, क्लास टेंथ या मैट्रिक का देने वाले उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण इस चैप्टर से। तो आपको इस चैप्टर का पूरा क्वेश्चन याद कर लेना, एक बार जरूर पूरा वीडियो को देख लेना, ठीक ना। तो चलिए फिर अगले मिले अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, धन्यवाद।